आज आप लोगों के लिए बनाई हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल आलू फूल गोभी मसाला, जो बहुत ही फेमस एक डिश है, जो रेस्टोरेंट में आप लोग लेते हैं, उसी को मैं इजी तरीके से घर पे बताई हूँ। अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कढ़ाई में जो है मैं ज़्यादा थोड़ा पानी डाल रही हूँ। अभी जो है फूल गोभी को सबसे पहले बॉयल कर लेना है और इसके लिए जो है मैं बिल्कुल फ्रेश फूल गोभी ले लिया हूँ और उसको जो है इस तरीके का साइजेस में मैं कट कर लिया हूँ। थोड़ा जो है बड़े साइज़ का रहेगा तो आप लोग उसको दो हिस्सा कर सकते हैं, नहीं तो इस तरीके का छोटे छोटे कट करके सिर्फ फूल निकाल लेना है। अभी सभी फूल गोभी को डाल देने के बाद इसमें जो है हल्दी पाउडर डालना है और उसके बाद नमक डाल देना है। हल्दी पाउडर से जो है कलर बहुत ही अच्छा आता है और नमक से जो है बहुत ही जल्दी ये सॉफ्ट हो जाता है और फूल गोभी में थोड़ा सा नमकीन टेस्ट भी आता है। तो अभी जो है इसको इसी तरीके का उबालना है, करीबन फोर्टी परसेंट तक कुक करना है। तो चलिए अभी जब तक बॉयल होता है देख सकते हैं करीबन यहाँ पर पाँच से दस मिनट तक हाई फ्लेम पे बॉयल हो रही है। कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अभी जो है सभी फूल गोभी को पानी से जाली के अंदर निकाल के अलग से कोई भी बर्तन में रख देना है। फूल गोभी को बॉयल करते वक्त बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का ध्यान बहुत ही अच्छी तरह से रखें। तो चलिए सभी फूल गोभी को निकाल लेते हैं और इसी के अंदर हमको डाल देना है आलू। यहाँ पर दो आलू को मैंने ले लिया है बड़े साइज़ का और इस तरीके का थोड़ा लंबाई में मैंने कट लगा लिया है। आलू को भी बहुत ही अच्छी तरह से धोने के बाद इसी मसाले के पानी में डाल देना है और डाल के इसको भी सेम प्रोसेस फोर्टी परसेंट तक ही कुक करना है। फूल गोभी देख सकते हैं कितना खूबसूरत जो है कलर आ चुका है फूल गोभी में। तो अभी जब तक आलू बॉयल नहीं होता तब तक इंतज़ार करते हैं। आलू को भी करीबन दस मिनट हाई फ्लेम पे पका लेना है। तो मैं थोड़ा सा ढक देती हूँ और ढक के जो है इसको पकाती हूँ। तो अब देख सकते हैं आलू भी हमारा फोर्टी परसेंट तक बिल्कुल कुक हो चुका है। अभी जो है आलू को भी निकाल लेना है इसी तरीके का और अलग से बर्तन में सब आलू को जो है निकाल के रख देना है। सभी आलू को निकालने के बाद दूसरा कोई भी कढ़ाई को गरम कर लेना है। उस पर थोड़ा सा तेल ऐड करना है, करीबन चार से पाँच बड़े चम्मच। आप लोग जो है इस फूल गोभी को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट फ्राई करने के बनाने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो आलू तेल की क्वांटिटी आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं इसमें। मैं जो है इतना ही डाली हूँ और हाई फ्लेम पे तेल को पहले बहुत अच्छी तरह से गर्म कर लेना है ताकि फूल गोभी डालने के बाद इसमें चिपके ना। तेल को थोड़ा सा इस तरीके का मैं फैला दूँगी और फैलाने के बाद एक एक करके फूल गोभी इसके अंदर डालूँगी। तेल के अंदर जितना आ जाएगा मैं उतना डालूँगी। मैं जो है इसको ना दो बैचेस में फ्राई कर रही हूँ। आप लोग थोड़ा सा तेल ज़्यादा डाल के एक बैच में भी फ्राई कर सकते हैं।
तो सभी फूल गोभी को डाल देते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो चलते हुए एक रिक्वेस्ट आप लोगों से ज़रूर रहेगी। मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़े भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दे। तो इस तरीके का हाई फ्लेम पे फूल गोभी को फ्राई करना है। करीबन 90 परसेंट तक फूल गोभी कुक होने तक आप लोगों को फ्राई करना है। थोड़ा थोड़ा इस तरीके का रेड रेड स्पॉट जब तक नहीं आए तब तक फ्राई करें। तो चलिए सभी फूल गोभी को निकाल लेते हैं और निकालने के बाद जो है दूसरा बैच है सभी फूल गोभी मैं अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो ये भी फूल गोभी हमारा फ्राई हो चुका है, इसको भी निकाल लेते हैं। इसी तेल में सेम प्रोसेस करते हुए आलू को भी डालना है और आलू को भी 90 परसेंट तक इसी तरीके का जो है हमको फ्राई कर लेना है। तो रेस्टोरेंट में जो आलू गोभी मिलता है सेम उसी प्रकार का जो है ये टेस्ट लगता है। रेस्टोरेंट में बहुत ही महंगे दामों में मिलते हैं, आप लोग घर पे इसको ईजिली कम खर्चे में बना सकते हैं। आलू में भी जब ऐसे कलर आ जाए तो आलू को भी पूरा निकाल लेना है अच्छी तरह से। आलू भी बिल्कुल 90 परसेंट तक कुक हो जाता है। और अब जो है उसी तेल में हमको अभी garam masala ऐड करना है। तेल आप लोग थोड़ा ज़्यादा कम कर सकते हैं। गरम मसाले में दो दालचीनी का टुकड़ा, तीन इलायची ले लिया हूँ। इसको जो है इस तरीके का थोड़ा सा जैसे ही फ्लेवर निकल जाए, इसमें चार बड़े साइज़ का प्याज डाल देना है। इस ग्रेवी में पानी का ऐड नहीं करना है। इस ग्रेवी जो है सिर्फ़ प्याज और टोमेटो से ही बनता है, इसलिए प्याज की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा चाहिए। प्याज जो है आप लोग ध्यान रखें, थोड़ा इस तरीके का रफली छोटे छोटे कट करें, इससे ग्रेवी बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। अब जो है प्याज को बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, प्याज बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए तब तक इंतज़ार करना है और तब तक ही प्याज को फ्राई करना है। तो प्याज आप लोग मैं कलर आप लोगों को दिखा दूँगी, इसको गोल्डन ब्राउन कलर नहीं करना, इससे ग्रेवी का कलर भी अच्छा नहीं आता है। जैसे ही इस प्रकार का पिंकिश कलर आ जाए तब तक हमको जो है इसको फ्राई करना है। और फ्राई करने के बाद तुरंत ही इसके अंदर हमको अदरक और लहसुन की पेस्ट डाल देना है, दो बड़े चम्मच। अब अदरक लहसुन की पेस्ट को बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई करें जब तक कि अदरक लहसुन का कच्चा स्मेल न चला जाए। गैस की फ्लेम को हाई लो करते रहना है आप लोगों को, बट इसके अंदर पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अब इसमें मैं चार बड़े साइज़ का टोमेटो डाल रही हूँ, बिल्कुल पका हुआ लाल टोमेटो लेना है। इससे ही ग्रेवी का कलर और ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। टोमेटो को भी आप लोग ध्यान से देखिए, मैं छोटे छोटे बिल्कुल टुकड़े में कट कर लिया है। मैं चॉपर की मदद से चॉप कर लिया हूँ। आप लोग ये चॉपर जो है अमेज़ोन से ख़रीद सकते हैं। मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब कुछ मसाले जैसे कि स्वाद अनुसार नमक और कलर के लिए एक चम्मच हल्दी पाउडर और लाल कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हमको डाल देना है। यहाँ पर डेढ़ चम्मच आप लोग अपनी तीखा के अनुसार कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से इस तरीके का चलाते हुए मिक्स करिए। मिक्स करने के बाद इसको ढक के रखना है, बट इसके अंदर पानी बिल्कुल नहीं डालना है। ये ग्रेवी जो है बिना पानी का ही बनता है। आप जो है तब तक मैं इसको हाई फ्लेम पे पका रही थी। अब जो है गैस की फ्लेम को मैं लो कर दूँगी।
लो करने के बाद इसमें सीज़न की हरी मटर डाल दूँगी। अभी ठंडी का मौसम है, हरी मटर बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। बिना हरी मटर का भी आप लोग इस ग्रेवी को बना सकते हैं। तो मैं हरी मटर एक कटोरी भर के डाली हूँ, इससे बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद आती है। अब कुछ मसाले डालना है इसके अंदर, बिल्कुल थोड़ा सा आधी चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच जो है जीरा पाउडर डालना है। इससे ज़्यादा इसके अंदर ये दो मसाले नहीं डालना है। तो इन सभी को डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद इस वक्त आप लोग मसाले की नमक भी चेक कर सकते हैं। अगर कम लग रहा है तो नमक ज़रूर डालिए। आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करके जो है कांच की ढक्कन इसके अंदर ढक देना है। ढक के पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे इसको इसी तरह से छोड़ना है। तो अभी ढक के छोड़ देते हैं। अब पाँच मिनट हो गया है, देख सकते हैं। टोमेटो का पानी इसमें थोड़ा थोड़ा निकल गया है और तेल भी बिल्कुल ऊपर की तरफ़ आ गया है। मतलब मसाला हमारा बहुत ही अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। इससे ज़्यादा मसाले को अभी फ्राई नहीं करना है। इस वक्त जो फूल गोभी और जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे, उसको इसके अंदर डाल देना है। डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मसाले के अंदर, ताकि मसाले जो है फूल गोभी और आलू के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लें। तो यहाँ पर देख सकते हैं ना कितना ज़्यादा जो है खूबसूरत कलर आया है। और आप लोग जो है इसको बहुत ही ईजिली घर पे बना सकते हैं। गार्निशिंग के लिए यहाँ पर हरी मिर्ची, हरा धनिया मैं ज़रूर डालूँगी। हरा धनिया इस वाले सीज़न में बहुत ज़्यादा मिलता है ठंडी में और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी खुशबू होती है, बहुत ही टेस्टी लगता है। हरा धनिया को बिल्कुल स्किप ना करिए। तो हरा धनिया डाल के बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद मैं गार्निश के लिए यहाँ पर थोड़ा सा टोमेटो ऐड करूँगी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप लोगों को पसंद है तो आप लोग डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। अब पाँच मिनट तक इसको इसी तरह से लो फ्लेम पे ढक के छोड़ देना है तो ही हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल फूल गोभी आलू की मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना, अच्छा लगेगा तो लाइक करना, शेयर करना, अपनी फैमिली फ्रेंड में ज़्यादा से ज़्यादा इस वाले वीडियो को शेयर करना ताकि उन लोग भी ये बहुत ईजी रेसिपी घर पे इजीली बना सके। तो अब मेरे चैनल पे और भी रेसिपी है, आप लोग देख सकते हैं। तो लास्ट में जो है इसके अंदर डालना है हमको नींबू का रस, आधा नींबू का रस थोड़ा सा मैं डाल देती हूँ। अगर चाहे इस वक्त आप लोग थोड़ा सा आधी चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं, इससे बहुत ही ज़्यादा स्वाद बैलेंस होता है। तो मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ अलग अलग और न्यू न्यू। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपने अपने घरों में रहना।